राधे राधे मेरे प्यारे भाईयों बेहनों माताओं वाबंधों संसकार की बाते चैनल में आपका स्वागत है बंधों आज मैं अपने वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ पुत्रदा एकाशी व्रत कब किया जाएगा और किस विधी से इस व्रत को करें कि नुश्य की सभी मनों कामनाएं शिक्र अतिशिक्र पूरी हो जाएं और जिनके यहां संतान नहीं है उन्हें संतान की प्राप्ति हो बंधों पुत्रदा एकाशी का व्रत एक साल में दो बार आता है एक वरत पोश पुत्रदा एकाशी का होता है और दूसरा वरत सावन महा के शुकल पक्ष की एकाशी को किया जाता है इस वर्ष सावन महा की पुत्रदा एकाशी का वरत 27 अगस्त रविवार के दिन किया जाएगा बंधों, पुत्रदा एकाशी व्रत का शास्त्रों में बहुत अधिक महत बताये क्या है इस व्रत को करने से भगवान विश्णु की विशेश कृपा प्राप्त होती है और साधक की सभी मनो कामनाएं शिग्र अतिशिग्र पूरी हो जाती है बंधों, अब मैं आपको पुत्रदा एकाशी का महत बताऊंगी शास्त्रों के अंसार इस व्रत को करने से संतान सुक की प्राप्ती होती है पुत्रदा एकाशी व्रत रखने से नुश्य को सभी भोतिक सुखों की प्राप्ती होती है साथ ही उनके लिए मोक्ष के द्वार खुल जाते हैं यह व्रत रखने से सभी पापों का नाश होता है और कई प्रकार के क्रहे दोश भी दूर होते हैं साथ ही दामपत्ते जीवन भी खुश हाल होता है जो पुत्रदा एकाशी व्रत को करते हैं बंधों पुत्रदा एकाशी व्रत की विधी क्या है एकाशी के दिन सुभह जल्दी उठें शुद जल से शनान करें शनान में गंगा जल का इस्तेमाल अवश्य करें और साथ ही कुछ काले तिल नहाने के जल में अवश्य डालें साफ सुत्रे वस्त्र पहने पूजा घर को सच बनाएं इसके बाद भगवान विश्नु के समक्ष दाहिने हाथ में जल और फूल लेकर ब्रत का संकल्प करें फिर भगवान की शोडश उपचार पूजा करें सारा दिन भगवान विश्नु के नाम जाप में बिताएं भगवान विश्नु को तुलसी दल और फल अवश्य अर्पित करें रात को भगवान के समक्ष शुद देशी घी का दीपक चलाएं और पूरी रात जागरन करें अगरे दिन प्रत्यकाल शनान आदिस से निवरित होकर भगवान की पूजा करें और किसी ब्राहमन को भोजन कराएं और उसके बाद ही वरत का पारन करें बंधों पुत्रदा एकाशी वरत का पारन 28 अगस्त सोमवार को किया जाएगा बंधों इस बार पुत्रदा एकाशी के दिन सरवास सिद्धी योग बन रहा है ऐसे में मंदे जाकर शीहरी और हर की अरादना की जा सकती है साथी भगवान से अंजाने में हुई भूल के लिए किशमा मांगे बंधों पंचांग के अंसार सावन महा के शुकल पक्षी एकाशी तिथी की शुरुआत 27 अगस्त 2023 प्रात है 12 बजकर 8 मिनट पर होगी वहीं इसका समापन रात्री 9 बजकर 32 मिनट पर होगा बंधों पुत्रदा एकाशी के दिन यदि किसी के संदान नहीं है तो इस प्रकास से भगवान विश्नु की पूजा करे सुभे जल्दी उठे शनान आदिस से निव्रित्धो कर शुद्वस्त्र पहने इसके बाद पूजा घर में दीप जलाकरवत का संकल्प लें और अब पूजा की तैयारी करें पूजा के लिए भगवान विश्नु की फोटो या प्रतिमा एक लकडी की चोकी के उपस थापित करें चोकी में पीने रंग का कपड़ा बिछा लें अब भगवान को हल्दी और चंदन का तिलग करें फिर फल, फूल, नवित्ति आदी अरपित कर भोग चड़ाएं पूजा में तुलसी और तिल भी जरूर अरपित करें इसके बाद दीप और धूप चलाएं और पुत्रदा एकाश्ची की ब्रत कथा पड़े इस दिन विष्णू सहस्त नाम का पाट करना भी बहुत लापकारी होता है अब भगवान विष्णू की आरती करें इस तरहें विधी विधान से किये पुजा से भगवान विष्णू प्रसन होते हैं और आपको अशिरवात देंगे पुत्रदा एकाश्ची व्रत करने से मनुष्य के सभी पापकरम मिट जाते हैं बंधों पुत्रदा एकाश्ची के दिन इन उपायों को अवश्य करें संतान प्राप्ति की कामना के लिए पुत्रदा एकाशी के देन भागवान शीक कृष्ण के बाल रूप का पूजन करें पुत्र प्राप्ति के लिए या संतान प्राप्ति में बादार आ रही है तो शद्धा पुर्वक पुत्रदा एकाशी का वरत करें यदि आप पुत्रदा एकाशी का वरत निर्जल कर सकते हैं, तो आपको गुनवान संतान के प्राप्ति होगी, बंधों पुत्र प्राप्ते के लिए सावन पुत्रदा एकाशी पर भगवान को पूजा में हलवे का भोग लगाएं, और ओम देव की सुद गोविंद वासुद देव जगत पते, देही में तन्यम कृष्ण, त्वा महाम शर्नम, इस प्रकार से 108 बार मंत्र का जाप करें, संतान के केरियर या उन्ती में बाधाईं आ रही हैं, जिससे वह सफल नहीं हो पा रहा, तो आप सावन पुत्रदा एकाशी के दिन, पीपल के पेड के निचे, घ घी का दीपक जलाकर विश्नु सहस्त नाम का पाड करें, इस से संतान के केरियर में आने वाली बाधाईं दूर हो जाती हैं, वश्वरिधी या संतान प्राप्ति के लिए सावन पुत्रदा एकाशी पर गरीब बच्चों को अन, वस्त्र, गुड, घी का दान करें, इस से ज बंधों, एकाशी व्रत में कुछ नियोमों का पालन आवश्य करें, बंधों, एकाशी के दिन बाल आदी भूल कर भी ना कटवाएं, ना ही मूच आदी कटवाएं, इस तिन नाखुन भी ना काटें, एकाशी के दिन सिर अर्थात बाल भूल कर भी ना धोएं, कहा जाता है, एकाशी के दिन सिर्ध होने पर जब बाल जड़ते हैं तो उतने ही मनुष्य की पुन्य करम समाप्थ हो जाते हैं बंधों एकाशी के दिन चावल ना खाएं एकाशी के दिन मासाहार का प्रयोग भूल कर भी ना करें और ना ही शराब आदी का प्रयोग करें बंधों, एकाशी के दिन किसी का दिल ना दुखाएं, ना ही किसी की निंदा चुगली करें बंधों, एकाशी के दिन हो सके तो तुलसी दल भी ना तोड़ें एकाशी के दिन सभी का आदर सन्मान करें किसी के दिल को ठेज ना पहुचाएं बंधों यदि आप इस प्रकार से पुतरदा एकाशिवरत करते हैं एक तो आपके सभी पाप समाप्त होंगे दूसरे आपकी सभी मनो कामनाएं पूरी होंगी जिनके यहाँ संतान नहीं है उन्हें संतान की प्राप्ती होगी और जिनकी संतान के करियर में बाधाएं आ रही है उनका करियर अवश्य बनेगा बंधों यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साश्यर अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखना ना भूलें धन्यवाद